Hello, good morning students, class seven, geography chapter five water. First question है बच्चों हमारा, व्हाट इज़ प्रेसिपिटेशन की प्रेसिपिटेशन क्या है? Falling of moisture in the form of rainfall, snow, fog and sleet and hail stone is termed as precipitation. यानी मॉइस्चर का रेनफॉल के रूप में, स्नो के रूप में, फॉग के या स्लीट और हेल स्टोन यानी ओलावृष्टि के रूप में जो वापस ज़मीन पर गिरता है वो क्या कहलाता है? प्रेसिपिटेशन कहलाता है। सेकंड क्वेश्चन है, व्हाट इज़ वाटर साइकिल? जल चक्र क्या है, यानी वाटर साइकिल क्या है? The process by which water continually change its form and circulates between oceans, atmosphere and land is known as water cycle. की पानी का जो प्रक्रिया होती है ना, the process by which water continually यानी जो लगातार जो प्रक्रिया होती है, चेंज इट्स फॉर्म और उसकी अवस्थाएँ जो बदलती रहती हैं, एंड सर्कुलेट्स और जो वो सर्कुलेट होता है बिटवीन ओशियंस के, ओशियंस में, एटमॉस्फेयर में और लैंड में, तो वो क्या कहलाता है? हमारा वाटर साइकिल कहलाता है। बच्चों क्या होता है, जैसे वाटर साइकिल क्या है कि जैसे नदी है, नदी से पानी है, समुद्र कहीं भी है, वो पानी जब अर्थ से जब एवोपरेट होता है, एवोपरेट होने के बाद फिर वो कहाँ जाता है? एटमॉस्फेयर में। एटमॉस्फेयर में जो कंडेंस होता है, कंडेंस होने के बाद क्लाउड बनते हैं, क्लाउड होकर फिर से वो रेनफॉल के फॉर्म में जब पृथ्वी पर वापस आता है तो पानी बच्चों कभी भी ना तो ख़त्म होता है ना ही बनता है। ये इस तरह से एक प्रक्रिया चलती रहती है, यानी ज़मीन से पानी ऊपर उसको जो है वो एवोपरेट हुआ, एवोपरेट होने के बाद में वो एटमॉस्फेयर में पहुंचा, एटमॉस्फेयर से फिर वो वापस कंडेंस होकर बादलों के रूप में, बादलों से फिर उसमें रेनफॉल के रूप में आया, फिर वापस वो पृथ्वी पर पानी के रूप में आ जाता है। ठीक है बच्चों, तो ये प्रक्रिया कहलाती है हमारी वाटर साइकिल कहलाती है। What are the factors affecting the height of waves, यानी कौन से फैक्टर हैं जो हाइट की यानी वेव की जो हाइट्स होती है उनको अफेक्ट करते हैं। ये है the following factors are affecting the height of the waves. Speed of wind, बच्चों यानी हवा जो विंड है उसकी स्पीड जो इफेक्ट करती है, हवा तेज चलेगी तो पानी की जो है उसकी जो वेव्स होती हैं वो बहुत एकदम तेज़ी तेज़ी चलती हैं और अर्थक्वेक होती हैं, यानी भूकंप से भी ये हाई वेव जो होती हैं उसको फ़र्क पड़ता है उसकी हाइट पर, वॉल्केनिक इरप्शन से भी और अंडर वाटर लैंडस्लाइड्स होती हैं, यानी जल के नीचे जो लैंडस्लाइड्स हो जाती हैं उसकी वजह से भी जो है वेव जो वेव की हाइट जो है इफेक्ट होती हैं। ठीक है बच्चों, अब फोर्थ क्वेश्चन है, which factors affect the movement of ocean water. Ocean water के मूवमेंट को कौन से फैक्टर जो अफेक्ट करते हैं? तो ये the factors affecting the movement of ocean water are temperature. Temperature बच्चों यदि पानी गर्म होगा तो वो जल्दी जल्दी चलता है और ठंडा होता है तो वो उसकी स्पीड कम होती है, तो टेम्परेचर भी इफेक्ट डालता है। अर्थक्वेक और वॉल्केनिक इरप्शन भी इफेक्ट डालते हैं, और gravitational pull of the sun and moon, और सन और मून का जो गुरुत्वाकर्षण बल यानी जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है तो वो भी क्या करता है, वो इसकी ओशन वाटर की मूवमेंट पर इफेक्ट डालता है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा, कि what are the tides and how are they caused, कि टाइड्स क्या है और ये कैसे बनती हैं। तो the rhythmic rise and fall of ocean water twice in a day is called a tide. यानी रिदमिक, रिदमिक्स क्या होता है बच्चों? एक बार जैसे एक बार ऊपर चढ़ना फिर नीचे गिरना, ऊपर चढ़ना और नीचे गिरना, इस तरह से। तो रिदमिक जो राइज और फॉल होता है ओशन वाटर का वो दिन में दो बार होता है, इसे क्या कहते हैं? टाइड बोलते हैं। और due to the strong gravitational power of sun and moon, और ये किस कारण होता है? अर्थ पर जो है पानी है जो उसको जो सन और मून होते हैं वो उन, उनकी ग्रेविटेशनल पावर की वजह से ये टाइड्स बनती हैं। अब है what are ocean currents. Ocean currents क्या होती हैं? तो ocean currents are streams of water flowing constantly on the ocean surface is definite directions. यानी ओशन करंट्स वो होती हैं जो कि जो ओशन का जो ओशन सरफेस का यानी ओशन का जो वाटर जब वो एक ही दिशा में निश्चित दिशा में बहता है तो वो क्या कहलाते हैं? हमारी ओशन करंट्स कहलाते हैं। ओके बच्चों, आज इतना ही, कल फिर इसके गिव रीजन करवाएंगे। Okay, thank you.